हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं adjoint of a square matrix by using shortcut method. यानी किसी square matrix का Adjoint जो है कैसे फाइंड आउट करते हैं शॉर्टकट मेथड का यूज करके। और इस मेथड को जब हम बता देंगे, आप इसको कंसंट्रेट होकर के देख लेंगे तो एकदम 60 सेकंड के अप्रॉक्स में जो है आप इस क्वेश्चन को आसानी से सॉल्व कर पाएंगे। हालांकि हमको बताने में थोड़ा समय लगेगा क्योंकि हम आपको समझा रहे हैं, लेकिन समझा कर देंगे उसके बाद आप इस पर कुछ प्रैक्टिस कर लीजिएगा तो 60 सेकेंड से कम में ही आप इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। तो कंसंट्रेट होकर देखिएगा। एक चीज़ और आपको ध्यान रखना है कि अगर आपसे क्वेश्चन बोर्ड एग्जाम में पूछा जाता है तो उस सिचुएशन में जो है इस शॉर्टकट मेथड का यूज नहीं करना, अदरवाइज आपका मार्क्स कट जाएगा। लेकिन अगर आपसे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछा जाता है या फिर अगर कहीं पे जरूरत पड़ता है जहाँ क्विक आंसर देना है, वहाँ पे आप इस मेथड का यूज करके डायरेक्ट आंसर को फाइंड आउट कर सकते हैं। अगर आप डिटेल प्रोसेस के साथ Adjoint फाइंड आउट करना चाहते हैं तो उसके लिए ऑलरेडी हमारे यूट्यूब चैनल पर पहले से प्लेलिस्ट बना हुआ है, आप उस प्लेलिस्ट में जा करके वीडियो को देख सकते हैं। तो आइए हम लोग अपने टॉपिक पे आते हैं। सबसे पहले हम क्या करते हैं, टू बाई टू ऑर्डर का एक्सप्लेन करते हैं, then हम लोग थ्री बाई थ्री में आएंगे। देखिए टू बाई टू में क्या प्रोसेस है। अगर मान लेते हैं हमारे पास ये जो है कोई square matrix है टू बाई टू ऑर्डर का, जैसे यहाँ लिख रहे हैं A one one, A one two, A two one, A two two, हमारा square matrix हो गया किस ऑर्डर का, तो टू बाई टू ऑर्डर का। अगर हम चाहते हैं कि इसका हम क्या निकालें, Adjoint निकालें डायरेक्ट, यानी शॉर्टकट मेथड का बात कर रहे हैं, तो इसमें हम सबसे पहले बात करते हैं डायगोनल एलिमेंट का। तो ये दोनों जो दिख रहा है आपका ए वन वन और ए टू टू, ये दोनों कैसा एलिमेंट है, तो डायगोनल एलिमेंट है। फिर यहाँ ए वन टू और ये ए टू वन दिख रहा है, इसको क्या बोलते हैं हम लोग, तो नॉन डायगोनल एलिमेंट बोलते हैं। तो अगर आपका square matrix two by two order का है और उसका आप चाहते हैं डायरेक्ट Adjoint लिखना है, तो इसके लिए प्रोसेस है कि जो डायगोनल एलिमेंट है उसको आपस में क्या करना है, तो इंटरचेंज कर देना है। यानी जहाँ ए वन वन है यहाँ पे क्या आ जाएगा ए टू टू, और जहाँ ए टू टू है यहाँ क्या आ जाएगा ए वन वन। इसके बाद क्या करना है कि जो नॉन डायगोनल एलिमेंट है उसका साइन चेंज कर देना है। जैसे ही प्लस में है ना तो इसको माइनस में कर देंगे ए वन टू, ये भी प्लस में है तो माइनस में कर देंगे ए टू वन, ये हमारा क्या हो जाएगा, तो Adjoint हो जाएगा। आइए इस पर एक एग्जाम्पल दे देते हैं। जैसे यहाँ पे हम लिख रहे हैं कि हमारे पास ये जो है कोई square matrix है जिसका एलिमेंट है वन टू थ्री फोर, ठीक है, और इसका हम क्या लिखना चाहते हैं, तो Adjoint। तो इसके लिए आपको हम क्या बताएं कि टू बाई टू ऑर्डर का है तो सबसे पहले आप डायगोनल एलिमेंट को क्या करिए, तो इंटरचेंज कर दीजिए। तो वन फोर है तो यहाँ फोर आ जाएगा और यहाँ क्या आ जाएगा, वन आ जाएगा। इसके बाद आपको बोले हैं कि जो नॉन डायगोनल एलिमेंट है उसका साइन चेंज कर देना है। तो जैसे टू है प्लस में है तो माइनस में हो जाएगा, ये थ्री प्लस में है तो क्या हो जाएगा माइनस में, यानी जो भी साइन होगा वो साइन क्या करेगा, चेंज कर जाएगा। यही हमारा क्या हो गया, Adjoint हो गया। मान लेते हैं हमारे पास बी कोई square matrix है, टू बाई टू ऑर्डर का element one minus three four minus seven, हम चाहते हैं इसका क्या लिखें, Adjoint लिखें, तो सीधे लिखेंगे यहाँ से Adjoint of बी इक्वल हो जाएगा आपका जो डायगोनल एलिमेंट है क्या होगा, इंटरचेंज हो जाएगा, तो यहाँ पे आ जाएगा माइनस सेवन, इसमें साइन नहीं बदलेगा, ध्यान रखना है। और यहाँ पे क्या आ जाता है तो वन। नॉन डायगोनल क्या बोल रहे हैं कि साइन बदल जाएगा, तो ये माइनस है तो क्या हो जाएगा प्लस, और ये प्लस है तो क्या हो जाएगा माइनस, यही हमारा आंसर हो गया। मान लेते हैं कि अगर यहाँ पे सी कोई स्क्वायर मैट्रिक्स है जिसका एलिमेंट है जीरो फोर जीरो अलेवन, और इसका आप चाहते हैं क्या निकाले तो Adjoint निकाले, तो सीधे लिखेंगे एडजॉइंट ऑफ सी। तो आपको क्या बोले हैं कि डायगोनल एलिमेंट है इंटरचेंज करेगा, तो जीरो यहाँ इलेवन है तो यहाँ इलेवन हो जाएगा और यहाँ क्या हो जाएगा जीरो। इसके बाद बोले कि नॉन डायगोनल का साइन चेंज करेगा, तो ये प्लस फोर है तो क्या हो जाएगा माइनस फोर, यहाँ जीरो है, जीरो का कोई साइन होता नहीं है तो चेंज भी करेंगे तो जीरो ही लिखेंगे, यही हमारा क्या हो जाएगा तो आंसर हो जाएगा। तो टू बाई टू ऑर्डर का अगर कोई स्क्वायर मैट्रिक्स है और उसका हम डायरेक्ट Adjoint लिखना चाहते हैं तो आसानी से लिख सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। आइए अब हम एक क्वेश्चन थ्री बाई थ्री के लिए भी देखते हैं, कंसंट्रेट होकर थोड़ा सा देखिएगा। जैसे ए हमारे पास कोई मैट्रिक्स है जिसमें थ्री बाई थ्री है, तो थ्री बाई थ्री है तो जाहिर सी बात है कि नाइन एलिमेंट होगा, तो एलिमेंट लिखते हैं वन माइनस वन टू, पहले हम क्वेश्चन लिखते हैं, फिर यहाँ टू है, थ्री है, फाइव है, माइनस टू है, जीरो है, वन है। ये हमारा एक थ्री बाई थ्री ऑर्डर का स्क्वायर मैट्रिक्स हो गया। अब इसका हमको क्या करना है तो Adjoint लिखना है, एकदम कंसंट्रेशन के साथ देखिएगा जैसे हम बता रहे हैं। सबसे पहले देख रहे हैं ना, इसमें जो भी एलिमेंट है इसको थोड़ा साइड करके लिख लेना है। यहाँ पे जो भी एलिमेंट है जैसे वन है लिख लीजिए, माइनस वन टू, फिर यहाँ टू है, थ्री है, फाइव, फिर माइनस टू है, जीरो है, वन, यानी इसमें जो एलिमेंट था यहाँ पे हम लिख दिए, ठीक है। इतना काम करने के बाद देखिएगा तो ये आपका फर्स्ट रो है, ये आपका सेकेंड रो है और ये आपका थर्ड रो है। फिर ये आपका first column, second column, third column. तो इसमें करना क्या है कि फर्स्ट कॉलम और सेकेंड कॉलम को यहाँ रिपीट मारना है, ठीक है। तो देखिए फर्स्ट कॉलम में क्या है तो one two minus two, one two minus two, C one को रिपीट कर दिए। सेकेंड कॉलम को भी रिपीट करना है तो माइनस वन थ्री जीरो, हो गया इतना काम। इतना काम करने के बाद अब यहाँ पे देखिए फर्स्ट रो बन गया, ये सेकेंड रो बन गया, ये थर्ड रो बन गया। तो आपको क्या करना है कि फर्स्ट रो यानी आर वन, सेकेंड रो यानी are to, उसको फिर से नीचे रिपीट मारना है। पहले कॉलम रिपीट मारना है, कॉलम रिपीट मारने के बाद देन रो को रिपीट मारना है और रो में इस सारे एलिमेंट को ले लेना है। तो क्या है देखिए ध्यान से, वन है, फिर माइनस वन है, फिर टू है, फिर वन है, फिर माइनस वन है। फिर are to को डालेंगे तो टू है, थ्री है, फाइव है, टू है, थ्री है। सबसे पहले हम क्या किए हैं कि हमारा जो मैट्रिक्स है जो पहले से दिया हुआ था, मैट्रिक्स हमारा इतना ही दिया हुआ था, इतना ही, ये हमारा मैट्रिक्स पहले से दिया हुआ था। इसके बाद हम क्या किए हैं, क्वेश्चन कोई भी रहेगा थ्री बाई थ्री ऑर्डर का सेम प्रोसेस है आपको सॉल्व करना है। इसके बाद क्या किए हैं कि सी वन और सी टू है तो सी वन को यहाँ लिखे, सी टू को यहाँ लिखे।
इतना काम करने के बाद ये हमारा नया आर वन बना, तो इसको हम यहाँ लिख दिए, और ये जो are to बना है इसको यहाँ लिख दिए, ठीक है। इतना काम जब कर लिए तो हमारा जो मैट्रिक्स बना है किस ऑर्डर का बना, तो वन टू थ्री फोर फाइव, यानी फाइव रो हो गया। कॉलम देखिएगा तो one two three four five, five column भी हो गया, यानी मैट्रिक्स आपका फाइव बाई फाइव ऑर्डर का बना। अब इतना काम करने के बाद क्या करना है कि इस मैट्रिक्स का फर्स्ट रो और फर्स्ट कॉलम को डिलीट कर देना है, यानी उसको रिमूव कर देना है। ये जो मैट्रिक्स बन रहा इस मैट्रिक्स में देख रहे हैं ना कि फर्स्ट रो है और ये आपका क्या है, तो फर्स्ट कॉलम है, ये एलिमेंट वन दोनों में कॉमन है, इन दोनों को डिलीट कर देना है, यानी फर्स्ट रो भी हमारा डिलीट हो गया और यहाँ से फर्स्ट कॉलम भी डिलीट हो गया, ठीक है। इतना काम करने के बाद अब हमारा जो मैट्रिक्स बच रहा है किस ऑर्डर का बच रहा है, तो फोर बाई फोर ऑर्डर का square matrix बच रहा है। अब इसी फोर बाई फोर ऑर्डर के square matrix के सहायता से डायरेक्ट हम लोग Adjoint को लिख पाएंगे। तो कंसंट्रेट होकर देखिएगा, आप प्रैक्टिस कर लीजिएगा तो आपको सॉल्व करने में इतना समय नहीं लगेगा जितना हम समझाने में ले रहे हैं। देखिए एक बार में सीधे आंसर लिखेंगे। यहाँ पे अगर हम बात करते हैं तो ये फर्स्ट कॉलम है, सेकेंड कॉलम है, थर्ड कॉलम है, फोर्थ कॉलम है, यानी C one, C two, C three, C four. तो पहले हम लोग क्या करते हैं कि सी वन और सी टू को लेते हैं। सी वन सी टू के सहायता से यहाँ पे हम लोग किसको लिखेंगे, तो आर वन को लिखेंगे। यानी ऐसा समझिए कि फर्स्ट कॉलम और सेकंड कॉलम के सहायता से हम लोग क्या लिखेंगे, तो फर्स्ट रो को लिखेंगे। फिर इसके बाद सेकंड कॉलम और थर्ड कॉलम के सहायता से हम लोग सेकंड रो को लिखेंगे। फिर इसके बाद थर्ड कॉलम और फोर्थ कॉलम के सहायता से हम लोग थर्ड रो को लिखेंगे। तो देखिए कैसे लिखते हैं, ये हमारा सी वन है और ये हमारा सी टू है। तो पहले क्या करना है कि जैसे होता है ना कि समझिए अगर यहाँ तक ही चारों एलिमेंट को लेते हैं तो डिटर्मिनेंट में एक्सपेंड कैसे करते हैं, तो पहले इसे इसमें मल्टीप्लाई करते हैं, फिर माइनस करके इसे इससे सब्ट्रैक्ट कर लेते हैं। तो वही काम करेंगे। तो ये थ्री वन जा क्या हो जाएगा थ्री, और जीरो फाइव जा जीरो, तो थ्री में से जीरो माइनस हो जाएगा तो आपका आंसर क्या आएगा थ्री, तो यहाँ पे थ्री लिखेंगे। यानी काम यहाँ पे कॉलम वाइज करना है, बट यहाँ लिखना कैसे है, तो रो वाइज। आगे बढ़िए, जीरो से टू में मल्टीप्लाई करिएगा जीरो, माइनस वन से वन में मल्टीप्लाई कीजिएगा तो माइनस वन, तो जीरो से माइनस वन घटाना है, यानी वैल्यू आपका क्या आएगा, तो प्लस वन आ जाएगा। फिर आते हैं तो माइनस वन से फाइव में मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस फाइव, और थ्री से टू में मल्टीप्लाई कर देंगे तो सिक्स, तो माइनस फाइव से सिक्स को माइनस करना है, यानी हमारा आंसर क्या आएगा, तो माइनस अलेवन आएगा। यानी सी वन और सी टू दोनों के हेल्प से यहाँ क्या लिखे, तो आर वन को लिखे। आगे बढ़ते हैं सी टू और सी थ्री की तरफ, और इससे किसको लिखेंगे, तो are to को। तो देखिए फाइव से माइनस टू में मल्टीप्लाई होगा तो माइनस टेन, और वन से टू में होगा तो टू, तो माइनस टेन माइनस टू यानी माइनस ट्वेल्व आ जाता है। फिर वन वन जा वन, और टू से माइनस टू में तो माइनस फोर, माइनस कर लेना है तो माइनस माइनस प्लस फोर यानी कितना आ जाएगा, तो फाइव आ जाएगा, ठीक है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं तो टू टू जब फोर और फाइव वन जब फाइव, तो फोर माइनस फाइव यानी कि माइनस वन। फिर आगे बढ़ेंगे तो सी थ्री और सी फोर के सहायता से आर थ्री को लिखेंगे। तो देखिए यहाँ पे टू से जीरो मल्टीप्लाई करिएगा तो जीरो, और थ्री से टू में कीजिएगा तो कितना आ जाएगा सिक्स, तो जीरो माइनस सिक्स यानी माइनस सिक्स। फिर ये माइनस टू से माइनस वन में कीजिएगा तो क्या आएगा, तो टू आ जाएगा, और वन जीरो या जीरो तो टू माइनस जीरो यानी टू आ जाएगा। फिर वन थ्री या थ्री और यहाँ टू से माइनस वन में मल्टीप्लाई कीजिएगा तो माइनस टू, तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, यानी थ्री टू आपका वैल्यू क्या आ जाएगा तो फाइव आ जाएगा। तो यहाँ पे हम लोग जो है सी थ्री और सी फोर के सहायता से किसको लिखे हैं तो आर थ्री को लिखे हैं। तो ये हमारा आर वन हो गया, ये हमारा आर टू हो गया, ये हमारा क्या हो गया आर थ्री हो गया। कैसे लिखे ये भी आप कंसंट्रेट होकर देख लिए। अब यही हमारा एडजॉइंट ऑफ ए हो जाएगा, यानी हमारा ये मैट्रिक्स था और इसका क्या हो गया एडजॉइंट हो गया। तो हम थंबनेल पर डाले हैं कि 60 सेकंड में आप इस, इस टाइप के क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं, तो बिल्कुल सॉल्व कर सकते हैं। हमको एक्सप्लेन करना था, समझाना था, इसलिए थोड़ा टाइम लगा। तो आप इस टाइप के कुछ क्वेश्चन का प्रैक्टिस कर लीजिए और किसी भी क्वेश्चन को बनाइएगा सेम प्रोसेस को आपको यूज करना है, कहीं कोई एक्सेप्शन इसमें नहीं है, आसानी से आपका क्वेश्चन बनेगा और विद इन सिक्सटी सेकेंड बन जाएगा। अभी जस्ट जो क्वेश्चन बनाया ना उसमें एक जगह कैलकुलेशन में थोड़ा छूट गया, यानी जीरो माइनस फिर माइनस सिक्स था तो वहाँ पे वैल्यू जो है प्लस सिक्स आएगा, लेकिन हम जो है माइनस सिक्स लिख दिए हैं तो उसका आंसर हम सही करके लास्ट में आपको फोटो उसका दे दे रहे हैं, आप उसको थोड़ा सा कंसंट्रेट होकर देख लीजिएगा। Thank you.